Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार नाश्ता की recipe. तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए फिर बनाते हैं। यहाँ पे हमने एक बाउल में एक कटोरी चावल का आटा लिया है। सेम कटोरी से हम एक कटोरी बेसन लेंगे। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो यहाँ पे हमने एक छोटा चम्मच नमक डाला है। अब हम इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसे हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और बैटर को तैयार करेंगे। इकट्ठा एक साथ पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी डालें और ध्यान रहे इसमें लम्स ना हो, तो इसे अच्छे से मिलाते हुए बैटर को तैयार कर ले। तो ये देखिए हमने बैटर को तैयार कर लिया है। तो आपको बैटर बिल्कुल ऐसे ही रखना है। इसे ढक के हम रख देते हैं साइड में। अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल डालेंगे। तो तेल गर्म हो गया है, तो हम इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेते हैं। अब हम इसमें दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, साथ में एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे हम एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे चलाते हुए। मिर्च आप अपने हिसाब से रखिए, जैसा आपको तीखा पसंद हो। तो ये देखिए हमने प्याज को एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक गाजर जिसे हमने ग्रेट कर लिया है वो डालेंगे। इसे भी हमें एक मिनट के लिए फ्राई करना है। तो इसे चलाते हुए एक मिनट के लिए फ्राई कर ले। अब हम इसमें एक टमाटर बारीक कटा हुआ डालेंगे और साथ में एक ग्रेट किया हुआ कच्चा आलू डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे मिक्स करने के बाद हम इसे दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे चलाते हुए। तो इसे ऐसे चलाते हुए दो मिनट के लिए फ्राई कर ले, जब तक कि ये हल्का सा फ्राई ना हो जाए। तो ये देखिए हमने सब्जियों को दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें बेसन वाला जो हमने बैटर तैयार किया था ना वो डालेंगे और इसे हम मिक्स करते हुए इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि ये पूरा गाढ़ा ना हो जाए। तो इसे चलाते रहे, नहीं तो ये चिपक जाएगा और ये एक मिनट के अंदर ही गाढ़ा हो जाएगा। तो इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे पकाना है।
तो देख सकते हैं बैटर हमारा गाढ़ा हो गया है और ये डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ी सी कटी हुई ऊपर से धनिया पत्ती डालेंगे और हम इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, एक प्लेट ले लेते हैं और प्लेट में हमने यहाँ पे चारों तरफ से तेल लगा लिया है। तो डो हमारा ठंडा हो गया है, इसे बहुत ही ज़्यादा ठंडा ना करें। तो डो को अच्छे से चारों तरफ से इक्वली फैला के इसे तैयार कर ले। तो इसे चम्मच से ऐसे फैलाए, अगर जैसे चम्मच में ये चिपके तो इसमें तेल लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं इसे अच्छे से फैला लिया। इसे हम 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देते हैं। तो 10 मिनट हो गया है। अब हम इसमें कट लगाएंगे। तो इसे अपने मनपसंद शेप में कट कर लें। चाकू में हल्का सा तेल लगा लें। तो मैं इसे ऐसे चकोर शेप में कट कर रही हूँ। आप इसे अपने मनपसंद शेप में कट कीजिए, जैसा आपको पसंद हो। तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। इसका क्या करेंगे, इसका किनारा पहले निकाल के हम इसे साइड कर देते हैं और हम इसे एक एक करके उठाएंगे और इसे अच्छा सा हाथों से शेप दे देंगे। किनारे को ऐसे ही अच्छे से सेट कर दें। तो देख सकते हैं हमने सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। यहाँ पे हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा सा गरम होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, एक एक नाश्ता को इसमें डालेंगे। अब हम गैस को मीडियम कर देंगे और मीडियम आंच पर इसे हम पहले एक साइड से दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो ये देखिए नीचे से इसका कलर चेंज हो गया है, तो इसे हम पलट देते हैं। इसे पलटने में जल्दबाजी ना करें, नहीं तो ये टूट जाएगा। जब ये एक साइड से सिक जाए तभी पलटे। और इसे मीडियम आंच पर हम फ्राई करेंगे ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए। तो इसे ऐसे एक से दो बार पलट पलट के फ्राई करें और इसे तेज आंच पे फ्राई ना करें, नहीं तो ये जल जाएगा। तो देख सकते हैं नाश्ता हमारा फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो सारे नाश्ता को ऐसे प्लेट में निकाल लें और बचे हुए नाश्ते को हमें ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक।
तो गर्मा गर्म नाश्ता बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चे हो या बड़े सब मांग मांग के खाएँगे और ये बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। अगर आपको ये recipe मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक बाय बाय।